नमस्कार, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर अंतिमा आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हिंदी नारी में। आज हम बात करेंगे साहित्यिक संस्थाओं के बारे में। ये साहित्यिक संस्थाएं जिन्होंने समय समय पर हिंदी ही नहीं, हिंदी साहित्य के भी प्रचार और प्रसार में अपना अमूल्य योगदान दिया। इसमें जो सबसे पहला क्रम आता है वो है fort William college का। Fort William college की स्थापना लॉर्ड वेलेजली ने 10 जुलाई 1800 ईस्वी में की थी। इसके प्रथम अध्यक्ष जॉन गिलक्राइस्ट थे और इसमें एक भाषा मुंशी जो कि लल्लू लाल जी थे और एक भाषा अधिकारी सदल मिश्र जी की भी नियुक्ति हुई। Fort William college का उद्देश्य तो सामान्यतः बहुत साहित्यिक नहीं था। इसका उद्देश्य था कि उस समय के जो नौकरशाह और अफसरशाह थे उन लोगों को भारतीय भाषाओं का ज्ञान कराना, जिससे उन्हें शासन करने में भारत पर और अपना अधिकार जमाने में सहजता आए। लेकिन अप्रत्यक्ष उद्देश्य ही सही, लेकिन कहीं ना कहीं इस संस्थान ने हिंदी साहित्य के प्रारंभिक विकास पर बहुत योगदान दिया। इसके बाद जो महत्वपूर्ण संस्था आती है जिसका हिंदी साहित्य में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है वो है indian press का। बाबू चिंतामणि घोष ने सन अठारह सौ चौरासी में इलाहाबाद में संस्थान की स्थापना की थी। इस संस्थान के जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान था वो ये कि चिंतामणि घोष ने nagri pracharini sabha से परमिशन लेकर के सरस्वती पत्रिका का पुनर्संपादन इलाहाबाद में शुरू किया। 1903 में यह संपादन शुरू होता है, जिस समय इसके संपादक मंडल जो थे वो में श्याम सुंदर दास जी के अध्यक्षता में ये शुरू की गई। उसके बाद महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इस 1903 में इसकी बागडोर अपने संभाली और 1920 तक वो इसका प्रकाशन लगातार करते रहे। सरस्वती पत्रिका का हिंदी साहित्य में एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इस पे हम एक कभी अलग से फिर से बातचीत करेंगे। लेकिन ये संस्थान ने, indian press ने सरस्वती पत्रिका के माध्यम से हिंदी भाषा को परिनिष्ठित करने के लिए में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसके बाद जो महत्वपूर्ण संस्था आती है वो है nagri pracharini sabha काशी। तिकड़ी पंडित रामनारायण मिश्र, बाबू श्याम सुंदर दास और शिव कुमार सिंह ने मिलकर के इस संस्थान की स्थापना की 16 जुलाई सन अठारह सौ तिरानवे में वाराणसी में किया। इसके प्रथम अध्यक्ष थे बाबू राधा कृष्ण दास। इसका उद्देश्य था कि हिंदी भाषा और देवनागरी लिपि की उन्नति कैसे हो। इसके लिए इन्होंने तमाम साहित्यिक ग्रंथों का और अलग अलग भाषाओं का हिंदी में अनुवाद भी किया। इसलिए ये पत्रिका, ये इसने इन्होंने पत्रिका भी निकाली और ये संस्थान हिंदी साहित्य में बहुत महत्वपूर्ण योगदान रखता है। इसके बाद हम बात करें तो जो चौथा और pramukh sansthan है वो है Hindi sahitya sammelan. भाषा के प्रहरी कहे जाने वाले पुरुषोत्तम दास टंडन और श्याम सुंदर दास ने मिलकर के इस संस्थान की स्थापना की थी 1910 ईस्वी में।
इस संस्थान की स्थापना हमारे प्रयागराज में हुई। इस संस्थान के पहले सभापति पंडित मदन मोहन मालवीय थे और पहले प्रधानमंत्री हुए पुरुषोत्तम दास टंडन। इसका प्रथम अधिवेशन काशी में हुआ। इस संस्थान का भी जो उद्देश्य था वो हिंदी भाषा का प्रचार और प्रसार था, साथ ही में देवनागरी लिपि के की जो है वो सुरक्षा करनी थी। इस संस्थान ने तमाम साहित्यिक ग्रंथों का भी हिंदी भाषा में अनुवाद किया और हिंदी लेखकों को प्रोत्साहन के लिए इस संस्थान ने मंगला प्रसाद पारितोषिक और सेक्सरिया पुरस्कार जैसे उस समय के महत्वपूर्ण पुरस्कारों की स्थापना भी की। ये कुछ अलग माध्यम से हिंदी को प्रमोट करने के लिए इन्होंने एक पत्रिका भी निकाली। ये सम्मेलन नाम की पत्रिका भी निकालते थे, जो पत्रिका आज भी आती है, ये एक त्रैमासिक पत्रिका है। इस संस्थान के अलावा एक हमारी जो महत्वपूर्ण संस्था है वो है hindustani academy. इसके संस्थापक धीरेन्द्र वर्मा, जो उस समय के इलाहाबाद विश्वविद्यालय हिंदी विभाग के भी अध्यक्ष रहे हैं, उन्होंने सन 1927 में इस क्या कहते हैं, hindustani academy की स्थापना की। इस का भी संस्था, संस्थान का जो उद्देश्य था वो व्याकरण विशेष था। व्याकरण को वो इन्होंने विशेषता क्या कहते हैं, केंद्रित किया और भाषा में जितनी भी त्रुटियां आ रही थी, भाषा में जितनी भी गड़बड़ियां आ रही थी बोलचाल के से अलग, उन भाषा पे इसमें ज़्यादा ध्यान दिया। अनेक क्या कहते हैं, लेखों का हिंदी भाषा में अनुवाद भी कराया और यहाँ से भी एक पत्रिका निकलती थी, हिंदुस्तानी एक त्रैमासिक पत्रिका इन्होंने निकाली। ये पत्रिका भी आज भी hindustani academy से अनवरत निकल ही रही है। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण एक संस्थान रहा है वो भारतीय हिंदी परिषद, ये भी धीरेन्द्र वर्मा जी ने इसकी स्थापना की थी और लेकिन ये पत्रिका जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग द्वारा ही निकाली जा रही थी। इसके अलावा कुछ और भी संस्थान थे, परिमल जैसे संस्थान जो है महत्वपूर्ण संस्थान आए, जो उस समय के इलाहाबाद के जितने भी युवा साहित्यकार थे उन लोगों ने मिल करके इस, इस संस्थान की स्थापना की, जिससे तमाम लोगों को जो केंद्र से बाहर जा, जा चुके हैं, जैसे लेखकों को, छोटे-छोटे लेखकों को इन्होंने मौका दिया और जिससे हिंदी साहित्य में नए-नए विषयों का आ, क्या कहते हैं, आगमन हुआ। ये कुछ प्रमुख संस्थाएं हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य के आधुनिक युग को मुख्यतः विकास करने में और प्रचार करने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन संस्थाओं के अलावा और भी कई सारे महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं, कई सारे हैं जिनका इस वीडियो में तो मैं पूरा पूरा उल्लेख नहीं कर सकती हूँ, लेकिन उसका मैंने हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसको मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी, उसमें हम उसका उल्लेख कर दें, आप वहाँ जाकर इसकी उसका पूरा ब्यौरा, पूरा डिटेल देख सकते हैं। तो आज हम यहीं अपनी बात समाप्त करते हैं। इसके आगे हम हिंदी साहित्य के पुनर्लेखन और इसके इतिहास पर बात करेंगे। शुक्रिया।